हेलो, आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग भी ये अच्छे होंगे, सुखी होंगे, खुश होंगे और अपने बागवानी में पौधों की देखभाल कर रहे होंगे। तो बागवानी में पौधों की देखभाल करना बहुत ज़रूरी है बागवानी के लिए। तो ये एक नींबू का पौधा है, मैं इसकी आज repotting करूँगी, देखभाल करूँगी। तो आप इस तरह से नींबू का पौधा है या कोई भी पौधा है तो उसकी देखभाल करें और उसकी repotting करें और उसकी अब ये अनचाहे पौधे बहुत सारे उग गए हैं। तो ये मकोई का प्लांट है। तो इस समय बहुत सारे उग रहे हैं, सभी गमलों में उग रहे हैं। इनका बीज ऐसा छोटा होता है कि पता नहीं कैसे सारे गमलों में पहुंच जाता है और ये सभी गमलों में उग रहे हैं, दो चार दो चार बहुत उग रहे हैं। तो दो चार छोड़ सकते हैं, कितना छोड़ेंगे। तो ये नींबू के पौधे में उग गया है। नींबू का पौधा जो है अब ये इसकी repotting की ज़रूरत है, इसको खाद की ज़रूरत है। तो थोड़ा इसमें खाद डालेंगे, इसकी गुड़ाई करेंगे। तो जब इस तरह से पौधे फल आ जाते हैं और फल ये देख रहे हैं आप कि इसके फल पक गए हैं। अब बहुत सारे तोड़ लिए गए हैं, दो चार फल रह गए थे तो ये अभी कच्चे थे तो छोड़ दिया, तो ये भी अब पक गए हैं। तो इस तरह से आपका कोई भी पौधा है तो उसकी देखभाल और गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। तो आप इस पौधे को देख सकते हैं कि इसमें फल जो लगे हुए हैं पके हुए हैं। तो ये, ये दो तीन महीने से इसमें गुड़ाई नहीं हुई है इस समय। तो अब ये पौधा सूख रहा है, सूख नहीं रहा है, इस मिट्टी सूख रही है तो मिट्टी को गुड़ाई करके निकाल देंगे इस तरह से। तो आप कोई भी पौधा repotting करते हैं तो उसकी मिट्टी थोड़ी पहले निकाल लें, हल्की हल्की इस तरह से गुड़ाई करके धीरे धीरे। और बहुत सारी इसकी जड़ें होती हैं तो ज़्यादा जड़ें भी नहीं काटनी है। अगर आपको ये पौधा रखना है तो आप इसकी ज़्यादा जड़ें नहीं काटें, किनारे किनारे से अपने आप ही कट जाएगी मिट्टी निकालेंगे तो। तो धीरे धीरे इसकी मिट्टी निकाल दें, गुड़ाई करके हल्की हो जाएगी। गुड़ाई कर देंगे तो इस तरह से मिट्टी हल्की हो जाएगी। इसकी मिट्टी को निकालना है। तो आप देख सकते हैं ये पौधा नींबू का है और इसमें बहुत सारे नींबू लगे थे और इस पर जो है सभी तोड़ लिए गए हैं, दो चार नींबू कच्चे रह गए थे तो इसको ऐसे ही छोड़ दिया था, तो अब पक गया है। तो देख रहे हैं कितना सुंदर छोटा ही पौधा है, लेकिन इतने नींबू लगे थे कि बहुत ज़्यादा लगे थे। तो इस तरह से गुड़ाई करने के बाद इस मिट्टी को थोड़ा निकाल दें। अगर पूरा पौधा भी निकाल देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो थोड़ा भारी है इसलिए मैं मिट्टी ही निकालूंगी। तो इस तरह से आपको आप इस मिट्टी को थोड़ा थोड़ा निकाल दें और जड़ों को हल्के से हल्की हल्की जड़ें काट दें, ज़्यादा ज़्यादा जड़ें ना काटें।
क्योंकि ज़्यादा जड़ काट देने से ग्रोथ कम हो जाती है। तो सर्दी का मौसम है तो इस समय ज़्यादा ग्रोथ नहीं होगी पौधों में। बस थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी मिट्टी निकाल दें इसकी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि थोड़ी गुड़ाई करके किनारे किनारे से और मिट्टी निकाल दे रहे हैं। तो सर्दी में ज़्यादा पौधों की repotting नहीं करनी चाहिए। सर्दी में पौधों की ग्रोथ कम होती है। repotting बरसात से पहले करें या बरसात के बाद में करें। सितंबर तक कर सकते हैं, अक्टूबर तक। इसके बाद repotting नहीं करनी चाहिए। तो इस समय जो अगर नए पौधे लगा सकते हैं सर्दियों के तो लगाएँ। और देखिए इस तरह से आप थोड़ी सी मिट्टी निकाल दें। थोड़ी मिट्टी जड़ की अभी रखी है, तो पूरी मिट्टी नहीं निकालनी चाहिए। पूरा पौधा अगर सर्दी में आप रिपोर्ट करेंगे निकाल कर तो वो पौधा को नुकसान हो सकता है, क्योंकि जब ज़्यादा सर्दी पड़ती है, आगे आगे अभी सर्दी बहुत बढ़ने वाली है, तो पूरी मिट्टी निकाल देंगे तो पौधे में जड़ निकलना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि फरवरी के बाद ही जड़ निकलती है। तो इस पके हुए नींबू को आप तोड़ लें। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये चार छः नींबू हैं और ये पक गए हैं, बिल्कुल पीले हो रहे हैं। तो इसको अब तोड़ लूँगी। इसको तोड़ कर हटा दें, ये सब पक गए हैं तो अब इनका कोई काम नहीं है। और फिर ये मिट्टी को आपने गमले से थोड़ी थोड़ी खाली कर दिया। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और इसमें मिट्टी भरने के लिए कुछ मिट्टी जो आपने निकाली है तो उसमें कुछ एक्स्ट्रा खाद वगैरह मिलाएँ, तब इस गमले को भरें। तो खाद वाद रही, खाद रहेगी तो इसमें ग्रोथ अच्छी हो जाएगी और बिल्कुल पौधे को जड़ से न निकालें। ये थोड़ी बहुत एक आध टहनियाँ ख़राब हो रही हैं, बिना पत्तों की हो रही हैं। अभी इसमें पत्ते फूट जाएंगे तो इसलिए पूरा पौधा नहीं, जो ज़्यादा टहनी एक्स्ट्रा है तो उनको निकाल दें। इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो एक दो टहनी थोड़ी सी ज़्यादा सूखी सी हैं। हर पौधे में टहनी नई भी निकलती है तो कुछ पुरानी सूखती भी हैं। तो इस तरह से और हल्का हल्का सभी टहनियों को थोड़ी थोड़ी कटिंग कर दें, ज़रा ज़रा सी एक एक इंच, तो इसमें से नए टहनी फूट जाएगी और पौधे की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये छोटी छोटी जो टहनियाँ हैं, एक इसमें पत्ते नहीं हैं, तो अभी इसमें पतझड़ तो आ ही रहा है, तो सारे पत्ते धीरे धीरे झड़ जाएंगे, अब नए पत्ते निकल जाएंगे। तो इस तरह से कुछ अलग टहनियाँ जो हैं धीरे धीरे छोटी छोटी जो है, जो टहनियों के ऊपर से एक दो इंच सभी टहनियों की कटिंग कर दें तो फूटता है। इस तरह से आप कटिंग कर देंगे तो पौधा फूट जाएगा और बहुत ही अच्छा हो जाएगा, घना हो जाएगा।
तो जो भी एक्स्ट्रा टहनी है, पत्ते हैं, सूखे, पीले जो भी हैं, सब हटा दें और पौधा बिल्कुल क्लीन कर दें। तो इससे जो है पौधे पर सूखी पत्तियाँ भी रहती हैं तो वो भी नुकसान करती हैं, क्योंकि वो एकदम सूखती नहीं है धीरे धीरे सूखती हैं तो पौधे की ग्रोथ जो है खींचती रहती हैं और पौधा कमज़ोर होता रहता है। तो जब एकदम सूख जाती हैं तो तब गिरती हैं। तो ये हल्की सी पीली पड़ जाए या पीली पड़ने लगे तो उनको हटा दें। तो इस तरह से आप पीले पत्ते और पीली टहनी को हटा देंगे तो पौधे की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। थोड़ी थोड़ी ऊपर से सभी टहनियों को छांट दें। हल्का हल्का छांट देने से पौधे में नई टहनियाँ बहुत निकल जाती हैं। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो कटिंग करनी ज़रूरी होती है तो इसके लिए मिट्टी भी अलग से बनाएँगे। तो ये मिट्टी हमने ले ली है। मिट्टी जब भी कोई पौधा repot करें या मिट्टी डालें तो उसको मिट्टी को अच्छी तरह सुखा लें। अभी जो मिट्टी गमले से निकाली है, अभी उसको नहीं लगाऊँगी और दूसरी मिट्टी ये सुखा कर रखी है तो इस तरह से आप सुखा कर रख लें और मिट्टी तैयार करके रख लें, फिर मिट्टी को गमले में डालें तो इससे पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। तो इसमें देख रहे हैं कि गोबर की खाद थोड़ी मिली हुई है, गोबर की खाद मिला दिया है और कुछ सूखी मिट्टी है, कुछ सूखा गोबर का खाद है, ये नीम की खली और सरसों की खली मिलाकर रखी हुई है तो इसको थोड़ा सा मिलाएँगे इसमें। नीम की खली से कोई भी कीट पतंग होते हैं, छोटे से फंगस होते हैं छोटे मोटे तो सब हट जाते हैं। और सरसों की कली भी कैल्शियम होता है, बिल्कुल ग्रोथ में बहुत आसानी से पौधे ग्रोथ करते हैं। और ये थोड़ा लकड़ी का बुरादा रखा हुआ है, बिल्कुल छान कर बिल्कुल पाउडर रखा हुआ है। तो देख रहे हैं ये कैसे जम गया है और ये हल्का होता है। अगर आप कोकोपीट नहीं इस्तेमाल करते हैं तो ये लकड़ी का बुरादा इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे मिट्टी थोड़ी हल्की और भुरभुरी हो जाती है। तो थोड़ा सा ये भी डाल दिया है, थोड़ी गोबर की खाद और खली, नीम की, सरसों की और थोड़ा लकड़ी का बुरादा डाल दिया है। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा ये कीटनाशक है तो आप इसको भी डाल दिया करें, जो भी मिट्टी मिलाते हैं। इसमें रखा है थोड़ा सा गैमेक्सिन तो एक पौधे के लिए एक चम्मच बहुत है। तो इसमें सारी चीज़ें मिलाकर आप मिट्टी को अच्छे से मिला लें। तो आप देख रहे हैं कि सूखी हुई मिट्टी बिल्कुल तैयार है और गमले में ये इस तरह से मिट्टी बनाकर डालेंगे तो पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। और गोबर की खाद तो ज़रूरी होती है और कीटनाशक भी ज़रूरी होता है थोड़ा सा, क्योंकि छोटे छोटे कीट कीट चींटी जैसे जो है मिट्टी में पड़ जाते हैं तो इस तरह से सब मिट्टी तैयार कर लिया है।
और अभी इस मिट्टी को आप भर दें गमले में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मिट्टी तैयार करके बिल्कुल सुखा कर रखी हुई है और सब इसमें कई चीज़ें मिला दिया गया है। तो इस तरह से मिलाकर पूरा अच्छी तरह से मिट्टी को मिला लें और बिल्कुल तैयार की हुई मिट्टी जो है, जो गमले से निकाली है उस मिट्टी को रहने दें, उसको दूसरे गमले में फिर से खाद वगैरह मिलाकर डालें तो इससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी। तो ये थोड़ी मिट्टी मिलाकर रखी हुई है और थोड़ी मिट्टी उसकी मिला लिया गमले की। तो मिला लिया है मैंने, वैसे आप नहीं भी मिलाएँगे तब भी ठीक है, क्योंकि जो आपने खाद वाद की मिट्टी मिला रखी है उसी मिट्टी को डालें तो पौधे में ग्रोथ अच्छी होती है। तो इस तरह से नींबू के पौधे को पूरा नहीं निकाला है, थोड़ा सा निकाला है और ये थोड़ी सी नीम की खली और डाल दे रही हूँ। तो थोड़ी थोड़ी चीज़ें ये मिला सकते हैं इसमें। नीम की खली और सरसों की खली से पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। इसमें सारे पौष्टिक तत्व ज़्यादा होते हैं, ये खाद बहुत अच्छी बनती है। तो ये सब मिलाकर और मिट्टी को गमले में भरेंगे। तो इस तरह से आप कोई भी गमला लगाते हैं तो अलग से मिट्टी सुखाकर और जब भी कोई पौधा लगाएँ, नया पौधा लगाएँ या पुराने पौधे की repotting करते हैं तो उसमें मिट्टी को सूखी हुई मिट्टी डालें तो अच्छा रहेगा। तो इस तरह से धीरे धीरे ये इस गमले को भर दें पूरी मिट्टी से और जो मिट्टी आपने निकाली है उसको भी सुखा कर रख लें तो फिर आगे गमले के लिए काम आएगी। और इस तरह से आप पौधे को फिर से भर दें और भर देंगे तो इसमें ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और नींबू बहुत हरा भरा हो जाएगा कुछ ही दिनों में। तो अभी इस पौधे की मैं सारी मिट्टी निकाल दिया था और इसमें दूसरी मिट्टी बनी बनाई जो है इसमें खाद मिलाया। तो आप देख सकते हैं इस तरह से खाद मिलाकर मिट्टी वो गमले गमले को भर दें और जितनी मिट्टी निकाली है उतनी मिट्टी डाल दें। पूरा गमला अपना पौधे की जड़ ढक जानी चाहिए, इतनी मिट्टी डालें कि पौधे की जड़ ढक जाए। तो इस तरह से सभी मिट्टी उसमें डाल दिया गमले में। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल गमला बराबर हो गया है। थोड़ा ज़्यादा ही डालें क्योंकि पानी पड़ता है तो मिट्टी बैठती है। तो मिट्टी पानी के साथ थोड़ी बैठती है तो थोड़ा सा पौधे से जड़ से एक आधी इंच ऊपर ही डालें। तो पानी डालेंगे तो वो पूरा बैठ जाएगी और पूरा अच्छी तरह से और बराबर कर दें। जब भी मिट्टी डालें तो उसको हल्के हल्के प्रेस करके दबा दें ताकि मिट्टी बिल्कुल खाली ना रहे अंदर से।
और जब पानी डालेंगे तो बैठ जाएगी और मिट्टी खाली रहेगी तो जब भी पानी पड़ेगा तो ज़्यादा ही नीचे चली जाएगी तो हल्का हल्का प्रेस कर दें। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि मिट्टी डाल दिया और गमला भर गया। तो नींबू का पौधा है ये, नींबू का पौधा और काफ़ी नींबू लगे थे। अब इसकी repotting करनी है। अब इस समय थोड़ा पौधा पत्ते पीले पड़ रहे हैं, हट रहे हैं। फल आने के बाद तो पत्तों के फल, पौधों के फल पत्ते भी निकलते हैं और टहनियाँ भी कोई कोई टहनियाँ भी निकलती हैं। तो जो टहनियाँ एक्स्ट्रा होती हैं उनको आप निकाल दें, जो पत्ते पीले होते हैं उनको भी निकाल दें। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि नींबू का ये पौधा लगा दिया और इस तरह से आप लगाएं और जब थोड़ा पानी ज़रूर डालें। धन्यवाद, thank you.